देगे चरण सिक सापरा का ये कहना है कि उनका परिवारवाद परिवारवाद और आपका परिवारवाद पार्टी कैसे हो सकता है? चित्रा जी बीच में न बोले ये अच्छा नहीं लगता है चोटा जब इस दानेवाद तो मैं इतना ही कहूंगा ये सफर सिफर पे ही आके रुकेगा वैसे भी कॉंग्रेस एक जीवान पार्टी नहीं मृत पार्टी है और लुटेरा कौन? लुटेरा वो है जिसने टू जी घोटाला, सी डबलू जी घोटाला, जीजा जी घोटाला किया जिसने जाकिर नाएक जैसे है आतंगवादी से पचास लाग रुपए रिश्वत जूट और गदार कौन है? गदार वो है जिस कॉंग्रेस पार्टी ने पचास लाग राजस्तान में है, महिलाओं के साथ बलतकार सबसे ज़्यादा राजस्तान में है और एक बात और कैदू और अंत करूंगा, ये सारे मुद्दे चुनाम में उठाएते, जन्ता ने अगर हमें आशिरवाद दिया है, तो कुछ तो ठीक कर रहो है जित्रा दी, ये जो अंतका रहने वारों को उजला नहीं दिखाए देता है, जन्ता की दिशा बूल करते हैं, पोलराईजेशन करके चुनाम जितते हैं, हिजाब की बात करेंगे, हलाल की बात करेंगे, 80 और 20 की बात करेंगे शमशान, कबरिस्तान इस तरह से बाते होंगी तब जाकर के ये चुनाव जीतते हैं ये चुनाव जीतना है तो जीत करके दिखाए पेट्रोल और डीजल के दाम जो है वो 15 से 20 रुपे कम करके बताईए आजी आपने CNG गैस के दाम 7 रुपे बढ़ा दिये हैं आपने PNG के दाम परसो बढ़ाए थे आप कल फिर LPG गैस के दाम बढ़ाने वाले हो तो इस तरह से अगर आपको जनता का विश्वास जीतना है तो आप चुनाव से पहले नहीं चुनाव के बाद भी दाम जो है वो कम करके दिखाएए तब जनता विश्वास करेगी और गौरव भाटिया जी ये तो जनता जानती है कि आप गौरव भाटिया नहीं गौरव घटिया है घटिया बाते गटिया लवजी वापरते हैं आपने साहाब प्रीज जिस तरह से बोल रहे तो मैं गौरव भाटिया ये तो उड़ जाएंगे पीछे वो हाथ है वो ठीक आप फूक मारके उड़ जाएंगे मैं मैं चरवाल सापरा आपको पापरा उडाने वालों में से हूँ बोलिया और कितनी गटिया बात करना चाहते है वो बोलिया तो रेगलेट कर लीजिए या तो कोई बात ने चलिए एक सिकेंगे जरा हम आगे बढ़ते हैं और मैं चाहूंगी कि निजी और व्यक्तिका टिपड़ी से थोड़ा साधरा परहेज रख्यों और मैं चित्राजी मुझे 10 से कि में जल्दी से गवरभाटिया आपने बात कुछी तो वो उचित है वो हमारे वो हमारे नेताओं के नाम पर तंज कैसे वो ठीक है चाहें उनकी बात हो चाहें आपकी बात हो से मैं दोनों लोगों के लिए कर दिया सब तो आपको अब्जिक कैसे होगी वो आगे नेताओं के बारे में उसके लगाएंगे तो निश्चन को लेकर यहां चर्चा करने बैटे हैं वो महत्वण है आप दूसे एक दूसे पर कीचड किस तरह से उचालते हैं वो महत्वण नहीं है लोगों के लिए उनका समय कीमती है गौरभ जी अपने ब की जो पार्टी में सिखाया जाएगा जो दूसरे की परवरिश होगी वही बात यह बोलेंगे मैं चरन सिंग सापरा को कोई अब शब्द नहीं बोलूँगा अपनी माता जी से कहिएगा उनके चरन सपर्च किये हैं पंजाबियों का अपने अपमान किया है और 84 के दंगों क नर्थ संगार हुआ वही कॉंग्रेस है यह इसलिए आपसे ज्यादा उमीद मैं नहीं करता हूं